Exercise 8.2 class 10th NCERT trigonometry. Question number 2 देखते हैं हम। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, choose the correct option and justify your choice. इसका जो पहला पार्ट है वो है two tan thirty divided by one plus tan square thirty. तो टेन थर्टी का वैल्यू हमें पता है, we know tan thirty equals to one over root three, तो उसको पुट कर देते हैं two times one by root three divided by one plus tan thirty का स्क्वायर मतलब वन बाई रूट थ्री का स्क्वायर। तो ये हो जाएगा two by root three divided by one plus one by three, ये हो जाएगा two by root three multiplied by ये होगा फोर बाई थ्री, ऊपर जाएगा तो थ्री बाई फोर, ये कैंसिल हो गया। रूट थ्री को इससे कैंसिल करें तो रूट थ्री मिलेगा, ठीक है, क्योंकि ये root three into root three है, तो रूट थ्री बाई टू हमें मिला। अब रूट थ्री बाई टू कौन सा ऑप्शन है, हमें पता होना चाहिए कि साइन सिक्सटी का वैल्यू रूट थ्री होता है, रूट थ्री बाई टू होता है, तो ये साइन सिक्सटी के इक्वल है। कॉस सिक्सटी की जहाँ तक बात की जाए तो उसका वैल्यू होता है हाफ के इक्वल, टेन सिक्सटी का वैल्यू रूट थ्री के इक्वल और साइन थर्टी का वैल्यू हाफ के इक्वल। साइन सिक्सटी ही है जिसका value root three by two के इक्वल, तो ऑप्शन नंबर ए इस केस में करेक्ट हो जाएगा। अब इंटरेस्टिंग बात यह है कि जब आप क्लास एलेवेंथ में जाएंगे तो two tan theta upon one plus tan square theta, two tan theta upon one plus tan square theta, ये साइन टू थीटा के इक्वल फॉर्मूला याद करना होगा। अभी आप इसका यूज नहीं कर सकते, ऑब्जेक्टिव केस में कर सकते हैं जहाँ पे आंसर शो नहीं करना है, लेकिन सब्जेक्टिव पेपर में अभी आप इसका यूज़ नहीं कर सकते। लेकिन नॉलेज के लिए याद रखना है कि two tan theta upon one plus tan square theta sine two theta के इक्वल होता है। तो यहाँ डायरेक्टली हम देख सकते हैं कि साइन टू थीटा मतलब साइन सिक्सटी आ जाएगा हमारा आंसर एक बार में, लेकिन अभी आप इसका यूज़ नहीं कर सकते, just for the sake of knowledge आप इसको याद रख सकते हैं। सेकेंड पार्ट है इसका one minus tan square forty five upon one plus tan square forty five. तो हमें पता है, we know टेन फोर्टी फाइव का वैल्यू वन होता है, तो वन माइनस वन का square divided by one plus one का स्क्वायर, ऊपर में ज़ीरो नीचे में two, zero by two is zero. अब ज़ीरो किसका वैल्यू होता है? या तो डायरेक्टली ऑप्शन में है, कॉस नाइन्टी का वैल्यू भी ज़ीरो ही होता है। अब ध्यान से देखें तो आ, ये क्वेश्चन यहीं पे समाप्त हो गया, लेकिन आ, आगे थोड़ा नॉलेज का बात अगर करें तो जब आप क्लास एलेवेंथ में जाएंगे तो एक और फॉर्मूला याद कराया जाएगा, which is one minus tan square theta one plus tan square theta, this is cos two theta. तो इसका अप्लाई हम अगर डायरेक्ट करें, अगर ऑब्जेक्टिव पेपर हो तो डायरेक्टली कॉस टू थीटा मतलब कॉस नाइन्टी, कॉस नाइन्टी का वैल्यू ज़ीरो होता है, तो डायरेक्टली एप्लीकेशन से भी आ सकता है। तो अभी तक हमने दो ऐसा फॉर्मूला देख लिया जो कि अभी आपके यूज़ का नहीं है, लेकिन आगे क्लास एलेवेंथ में आपको डायरेक्टली यूज़ में आएगा, इंटायर कैलकुलस पोर्शन में भी और Trigonometry में तो यूज़ आएगा ही। थर्ड इसका सब पार्ट है sine two A equals to two sine A कब होता है। हिट एंड ट्रायल कर लेते हैं, तो put x equals to zero degree, sorry a equals to zero degree, तो ए ज़ीरो रखा तो हमारा जो एल एच एस है वो साइन टू इंटू ज़ीरो मतलब साइन ज़ीरो आ गया which is zero. R H S आ जाएगा टू इंटू साइन ज़ीरो, क्योंकि साइन ज़ीरो ज़ीरो होता है तो ये भी zero. L H S equals to R H S, that means ये ट्रू है जब ए का वैल्यू ज़ीरो डिग्री। ठीक है, आप बाकी वैल्यूज भी रख के चेक कर सकते हैं, नहीं आएगा इक्वल। अब again in terms of knowledge अगर बात की जाए तो sine two theta is two sine theta cos theta. Again इसका एप्लीकेशन आप एलेवेंथ क्लास से देखना चालू करेंगे, लेकिन अभी के लिए बता दें कि ये भी एक फॉर्मूला है जो आपके आगे काम आएगा। इस क्वेश्चन में कुछ खास इसका यूज दिखता नहीं है। हाँ, आप सोच सकते हैं कि sine two theta two sine theta के इक्वल कब होगा, जब ये कॉस थीटा वन के इक्वल हो जाए, और कॉस थीटा वन के इक्वल कहाँ होता है, ज़ीरो डिग्री पे। तो ऐसे भी आप सोच सकते हैं, लेकिन अभी इसका कोई खास यूज नहीं, बस इस क्वेश्चन में डायरेक्ट हिट एंड ट्रायल से हमने इसको क्वेश्चन को कर लिया। फोर्थ पार्ट देखते हैं, two tan theta upon one minus tan square theta. Two tan theta upon one minus tan square theta, यहाँ पे अगर ह-, हमें पता है, वी नो कि टेन थर्टी का जो वैल्यू है वो, जैसा कि हमने फर्स्ट पार्ट में यूज किया था, फर्स्ट पार्ट में नीचे प्लस था, वो होता है रूट थ्री, ठीक है, वन बाई रूट थ्री।
टेन सिक्सटी का वैल्यू होता है रूट थ्री, तो उसका यहाँ पे यूज़ करें तो two into one by root three one minus tan thirty का वैल्यू का स्क्वायर, तो टू बाई रूट थ्री हो जाएगा और one minus one by three हो जाएगा। टू बाई रूट थ्री ये हो जाएगा, टू बाई थ्री ऊपर जाएगा तो थ्री बाई टू, ठीक है, टू से two cancel, root three into root three three होता है तो एक रूट थ्री बचेगा, हमारे पास बचा रूट थ्री। अब रूट थ्री टेन सिक्सटी का जैसे कि मैंने बताया वैल्यू होता है, बाकी वैल्यूज भी देख लेते हैं। Cos sixty half sine sixty पहले क्वेश्चन में यूज हुआ था रूट थ्री बाई टू, इसका आपने देख ही लिया रूट थ्री, साइन थर्टी का वैल्यू हाफ, ठीक है। अब अगेन नॉलेज पर्सपेक्टिव से अगर बात की जाए तो two tan theta upon one minus tan square theta tan two theta होता है। तो इस क्वेश्चन में इसका अगेन यूज हो रहा है क्योंकि ये चीज़ टेन टू थीटा के इक्वल होता है, मतलब यहाँ पे टेन सिक्सटी के इक्वल होगा, डायरेक्ट बन जाएगा। अगर ऑब्जेक्टिव पेपर हो तो आप ज़रूर इसका यूज़ करें, लेकिन अभी इतना फॉर्मूला याद करने का कोई बर्डन नहीं है। हालांकि हमने चार क्वेश्चन में फ्यूचर में याद जो करना है हमें वो चार फॉर्मूला देख लिया, लेकिन अभी आप उसको भूल भी जाएं तो कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि सभी क्वेश्चन तो डायरेक्टली वैल्यूज से ही आ रहे हैं। तो लेकिन अगर आप आगे एलेवेंथ क्लास में मैथमेटिक्स लेंगे तो ज़रूर इस चार फॉर्मूले का यूज़ होगा। बहुत बहुत धन्यवाद।